नमस्कार, Sujas Bulletin में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सालेहा। एक नजर हेडलाइंस पर। मुख्यमंत्री श्री Ashok Gehlot की अध्यक्षता में कैबिनेट की बैठक, लग रही कई महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर मोहर। कृषि क्षेत्र में कर रहा राजस्थान नित नए कीर्तिमान स्थापित, किसान बन रहे समृद्ध और खुशहाल। राजस्थान मिशन 2030 वीडियो कॉन्टेस्ट के प्रति आम जन का रहा खासा रुझान, प्रदेश को अव्वल बनाने के लिए दिए अहम सुझाव और हर दिन जीते इनाम। मुख्यमंत्री श्री Ashok Gehlot की अध्यक्षता में आज कैबिनेट की अहम बैठक हो रही है। मुख्यमंत्री निवास पर हो रही इस बैठक में कई बड़े फैसले लिए जा सकते हैं। इसके बाद मंत्रिपरिषद की बैठक होगी। बैठक में विभिन्न विभागों के महत्वपूर्ण प्रस्तावों पर मोहर लग सकती है। मुख्यमंत्री का कल जयपुर में हाईकोर्ट के पास अंडरग्राउंड पार्किंग सहित जेडीए के कई प्रोजेक्ट्स का शिलान्यास और लोकार्पण करने का कार्यक्रम है। इनमें लक्ष्मी मंदिर तिराहा अंडरपास का लोकार्पण भी शामिल है। इसमें श्री गोविंद देव जी मंदिर के सौंदर्यीकरण और विकास संबंधी काम भी सम्मिलित हैं। हाल ही में मुख्यमंत्री ने श्री गोविंद देव जी मंदिर में मथुरा और काशी की तर्ज पर श्रद्धालुओं के लिए कॉरिडोर बनाने की घोषणा की थी।
देखिए, काशी विश्वनाथ और महाकाल के मंदिर बने हैं। हम चाहते हैं कि उसी लाइन पे भव्य मंदिर बने, जिससे कि आने वाले दर्शनार्थियों को सुविधा ही मिले और गोविंद देव जी का जो आस्था के केंद्र है लाखों लोगों के, उसके अनुरूप ये मंदिर का निर्माण हो और मंदिर का भव्य कॉरिडोर बने। ये प्रयास है, इसीलिए हमने पहले 25 करोड़ रुपये सैंक्शन किए थे, बाद में उसको बढ़ा के 100 करोड़ कर दिए। DIPR बन रही है और मैं उम्मीद करता हूँ कि जल्दी ही DIPR बन के काम शुरू होगा। ये हमारा प्रयास है।
आज राजस्थान कृषि के क्षेत्र में नित नए कीर्तिमान स्थापित कर रहा है। राजस्थान को कृषि योजनाएं संचालन में बेहतर प्रदर्शन के लिए राष्ट्रीय स्तर पर विभिन्न पुरस्कारों से नवाजा गया है। मोटे अनाज के उत्पादन, ड्रिप स्प्रिंकलर, मिनी स्प्रिंकलर संयंत्रों की स्थापना करने और बीमा क्लेम वितरण, ऑनलाइन फसल कटाई और सौर ऊर्जा पंपों की स्थापना में राजस्थान देश में प्रथम स्थान पर है। राजस्थान सरकार किसानों को खेती में सोलर पंप लगाने के लिए 60% तक अनुदान देकर प्रोत्साहित कर रही है। इसी तरह ड्रिप, मिनी स्प्रिंकलर और स्प्रिंकलर लगाने के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, लघु सीमांत और महिला किसानों को इकाई लागत राशि का 75% तक अनुदान दिया जा रहा है। वहीं अन्य किसानों को लागत का 70 फीसदी तक अनुदान दिया जाता है। राज्य के लिए ये गर्व की बात है कि फसल कटाई के प्रयोग ऑनलाइन करने में राजस्थान देश में पहले नंबर पर है। प्रदेश में पिछले साढ़े चार सालों में फसल उत्पादन अनुमान के लिए पांच लाख तैंतालीस हजार फसल कटाई के प्रयोग ऑनलाइन करवाए गए हैं। साथ ही आपको ये भी बता दें कि फसल बीमा क्लेम वितरण में राजस्थान देश में पहले पायदान पर है। पिछले साढ़े चार सालों में एक हजार एक सौ अठहत्तर लाख से अधिक फसल बीमा पॉलिसियों का सृजन किया गया है। खबरों का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, लेकिन उससे पहले देखिए ये संदेश।
Look, Mama, how beautiful the sun and green trees. Hey, there is a cow.
बड़ी होशियार छी तुम्हारी ढीकरी, इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ती है ना?
हाँ।
पर बहन जी, इंग्लिश मीडियम स्कूल की फीस इतनी है, फीस की वजह से घर का बजट डगमगा जाता है। इतनी महंगाई में कैसे कर लेती हो?
बहन जी, इसकी फीस भी नहीं लगती और घर का बजट भी नहीं डगमगाता।
हमारे राजस्थान में सरकार ने इंग्लिश मीडियम स्कूल खोले हैं, जहां पर फ्री में पढ़ाई कराई जाती है। इतना ही नहीं, हर महीने राशन, पाँच सौ रुपए में सिलेंडर और हर महीने सौ यूनिट बिजली फ्री दी जाती है। दवा जांच का भी कोई खर्चा नहीं।
अरे वाह, इससे तो आपको महंगाई में बड़ी राहत मिल रही है।
हाँ, राहत भी, बचत भी और बढ़त भी, सिर्फ हमारे राजस्थान में।
सिर्फ राजस्थान में देश में सबसे सस्ता पाँच सौ रुपए का सिलेंडर, देश में सर्वाधिक 25 लाख का बीमा, सिर्फ राजस्थान में अन्नपूर्णा फूड पैकेट। और अब होगी 10 गुना तरक्की।
मिशन राजस्थान 2030 वीडियो कॉन्टेस्ट के लिए पचपन हजार से ज्यादा प्रतिभागियों ने वीडियो शेयर किए हैं। जनसम्मान वीडियो कॉन्टेस्ट स्क्रीनिंग कमेटी के ऑफिसर इंचार्ज श्री नरेश गोयल से बातचीत की सुजस टीम ने। उन्होंने बताया कि राजस्थान मिशन कॉन्टेस्ट रिजल्ट में सभी वर्गों के प्रतिनिधियों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है और लाभकारी सुझाव दिए हैं।
माननीय मुख्यमंत्री महोदय की मंशा है कि राजस्थान 2030 तक जो अपनी प्रगति की गति है वो 10 गुना करते हुए विकसित राज्यों की श्रेणी में आए। इसके लिए मिशन 2030 शुरू किया गया है, जिसमें देश और प्रदेश के सभी जो निवासी हैं उनसे सुझाव आमंत्रित किए गए हैं। सुझाव लेने के बहुत सारे ढंग डिसाइड किए गए हैं, जैसे आप वेबसाइट पे जाके सुझाव दे सकते थे, वीडियो कॉन्टेस्ट के माध्यम से सुझाव दे सकते हैं, फेस टू फेस सर्वे हुए हैं, बच्चों से स्कूल कॉलेज लेवल पे निबंध प्रतियोगिताएं हुई है। लगभग 4000 पूरे स्टेट में विभिन्न विभागों जिलों में प्रोग्राम हुए हैं।
कार्यक्रम हुए हैं जिसमें लोगों ने लगभग पौने दो करोड़ लोगों ने सुझाव दिए हैं। इसी प्रकार फेस टू फेस सर्वे जो स्टेक होल्डर कंसल्टेशन है डिपार्टमेंट के डिस्ट्रिक्ट लेवल पे वो हुए हैं, उसमें लगभग 2002 करोड़ से अधिक सुझाव आए हैं। तो ओवरऑल एक बहुत ये माननीय मुख्यमंत्री महोदय की स्पष्ट मंशा है कि लोगों से ही लोगों को क्या काम चाहिए, क्या वो क्या उनकी मंशा है कि कैसे राजस्थान प्रदेश नंबर वन बने, इसके लिए लोगों से सुझाव मांगे गए हैं। उनको सारे प्रोसेस में इन्वॉल्व करने के लिए मिशन ट्वेंटी थर्टी शुरू किया गया है। और इसी का एक बहुत अच्छा था जन सम्मान जो वीडियो कॉन्टेस्ट चला, लगभग उसमें पचपन हज़ार से अधिक वीडियोज़ आए हैं। बच्चों, बुज़ुर्गों, महिलाओं ने बहुत अच्छे अच्छे सुझाव दिए हैं और विशेषकर हमें health sector, education, solar energy, ethanol, नए नए सब्जेक्ट की कैसे एजुकेशन को बेहतर बना सकें, कैसे टूरिज्म को बढ़ा सकें, बहुत अच्छे अच्छे और लागू करने योग्य सुझाव मिले हैं। और पूरे उसके पहले विभागवार जो सजेशन के लिए एक रिपोर्ट बनी है, डॉक्यूमेंट बना है, उसके बाद पूरे प्रदेश का एक विजन डॉक्यूमेंट तीस सितंबर तक जारी किया जाएगा, जिसमें ये होगा कि हम किन किन क्षेत्रों में कैसे कैसे आगे बढ़ सकते हैं। और जो अभी वीडियो कॉन्टेस्ट है उसमें प्रत्येक दिन हम 103 पुरस्कार दे रहे थे, जिसमें प्रथम पुरस्कार एक लाख रुपए का, द्वितीय पुरस्कार पचास हज़ार रुपये का, तृतीय पुरस्कार पच्चीस हज़ार रुपये का और एक सौ पुरस्कार, सौ पुरस्कार एक हज़ार रुपये के प्रोत्साहन पुरस्कार थे। लोगों ने खूब बढ़ चढ़ के भाग लिया, बच्चों ने, बुजुर्गों ने, महिलाओं ने, गृहिणियों ने, सबने, एवं सरकारी कर्मचारियों ने भी बड़े अच्छे अच्छे ढंग से भाग लिया, सुझाव दिए।
महिलाओं के खिलाफ अपराधों पर रोकथाम लगाने के लिए राज्य सरकार कई कदम उठा रही है। हिंसा से प्रभावित महिलाओं और बालिकाओं को सहायता और सुरक्षा देने के लिए प्रदेश के पुलिस थानों में चलाए जा रहे हैं महिला सुरक्षा और सलाह केंद्र। राज्य सरकार की चालू वित्त वर्ष की बजट घोषणा के अनुसार इन महिला सुरक्षा केंद्रों की संख्या अब 246 कर दी गई है। महिलाओं को त्वरित सहायता देने के लिए प्रदेश के जिला मुख्यालयों पर इंदिरा महिला शक्ति केंद्र की स्थापना की गई है। इनमें बालिकाओं और महिलाओं को मानसिक, सामाजिक, आर्थिक समस्याओं से संबंधित परामर्श दिया जाता है। केंद्रों पर कानूनी सहायता और सलाह, पुलिस सहायता, मेडिकल सहायता, मनोवैज्ञानिक परामर्श और फैमिली काउंसलिंग की सुविधाएं भी दी जा रही है। राजस्थान सरकार महिला सशक्तिकरण के लिए कई योजनाएं चला रही है। इन्हीं में से एक है राजस्थान महिला निधि योजना। महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में ये योजना महत्वपूर्ण है। महिला समानता दिवस 26 अगस्त के अवसर पर पिछले साल इसे मुख्यमंत्री ने लॉन्च किया था। इसके माध्यम से जो महिलाएं अपना खुद का कारोबार या उद्यम शुरू करना चाहती है, उन्हें चालीस हजार रुपए तक का कर्ज मुहैया करवाया जाता है। महज दो दिन के अंदर ही इसे लोन के लिए स्वीकृति दी जाती है और पंद्रह दिनों के भीतर ही प्रार्थी महिला के बैंक खाते में ये राशि जमा करवा दी जाती है। राज्य सरकार ने अभी तक दो लाख सत्तर हजार स्वयं सहायता समूह राज्य में गठित किए हैं। इनसे तीस लाख परिवार जुड़े हैं। इन परिवारों को महिला स्वयं सहायता समूहों के माध्यम से आवश्यकता अनुसार सुलभ ऋण प्रदान किया जा रहा है। आपको ये भी बता दें कि तेलंगाना के बाद राजस्थान दूसरा ऐसा राज्य है जहां महिला निधि योजना की शुरुआत की गई है। इससे ज्यादा से ज्यादा महिलाएं आत्मनिर्भर बन प्रदेश की तरक्की में अपना योगदान दे सकें। Sujas Bulletin में फिलहाल इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए नमस्कार।